Naseehaton Ke Phool. ख्वाजा साहिब के मुरीद और खलीफा हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख़्तियार काकी ने आपकी तालीम को इकट्ठा किया और उसे एक किताब का रूप दे दिया, जिसका नाम है दलील उल आरिफीन। संत महात्मा सूफ़ी दरवेश कई बार नसीहत देते वक्त सख्त लफ्ज़ों का इस्तेमाल करते हैं ताकि उनकी कही बात का लोगों पर असर हो। आपकी दी गई कुछ नसीहतें इस प्रकार हैं। एक, जिस शख्स में ये तीन खूबियां मौजूद हैं उसे खुदा का दोस्त समझना चाहिए। दरिया की तरह सखावत यानी देने में दरिया दिली। सूरज की सी शफ़क़त यानी दया यानी सूरज की रोशनी की तरह सब पर बराबरी की नज़र। ज़मीन जैसी मेहमान नवाजी यानी अपने प्यार के आगोश में सबको जगह। दो, फ़कीरी का हक उस शख्स को है जो आखिरत के लिए सब कुछ जमा कर ले और दुनिया के लिए कुछ बाकी ना रखे। तीन, खामोशी और इबादत में रमे रहना आरिफ यानी ज्ञानी लोगों की पहचान है। चार, आशिक का दिल मोहब्बत की आग से जला हुआ होता है। जो भी ख्वाहिश उसके अंदर आती है यह आग उसे भी जलाकर राख कर देती है। पाँच, आरिफ यानी ज्ञानी वह है जो मौत को दोस्त समझे, ऐशो इशरत को दुश्मन और ज़िक्र इलाही को अजीज़ रखे। छः, अल-हम्द शरीफ यानी खुदा की तारीफ़, सदा उसका ज़िक्र हर सालिक यानी अभ्यासी के लिए बेहतरीन अमल है। सात, बड़ी मोहब्बत के साथ पीर यानी मुर्शिद का दीदार करना और खिदमत यानी सेवा करना इबादत है। पीर की तालीम बड़े गौर से सुनो और वह जो बताए उस पर अमल करो। आठ, तरीक़त की राह पर चलने वाले के लिए ज़रूरी है कि पहले इस दुनिया को तलाक दे, फिर इस दुनिया में मौजूद चीज़ों की ख्वाहिश को और फिर अपने नफ्स को तलाक दे, तब अहले सुलूक सूफियों के रास्ते पर कदम रखे। जिसने यह नहीं किया और दुनिया की नुमाइश में फंसा रहा, समझ लो वह झूठा है। नौ, अगर कोई यह दावा करे कि मुझे खुदा की दोस्ती हासिल है और वह इस दुनिया को भी छोड़ने को तैयार नहीं, समझ लो कि वह झूठा है। दस, आरिफ यानी ज्ञानी का तवक्कुल यानी भरोसा सिवाय खुदा के किसी और पर नहीं होता। वह ना अपनी राहत यानी आराम की दास्तां किसी को सुनाता है, ना रंज की शिकायत किसी से करता है। आरिफ इन तीन चीज़ों पर भरोसा नहीं करता। पहला, इल्म यानी ज्ञान, दूसरा अमल यानी इबादत, तीसरा खल्क यानी लोग।
यानी अपने इल्म पर फ़क्र ना करे, ना अपनी इबादत को बहुत समझे और ना लोगों की मोहब्बत से उसके दिल में गुरूर हो, बल्कि वह अपनी हर चीज़ का मालिक खुदा को समझे। ग्यारह। जिसने भी कुछ पाया है खिदमत से पाया है। मुरीद यानी शिष्य को चाहिए कि मुर्शिद यानी गुरु का हुक्म मानने में कोई हीलो हुज्जत यानी किंतु परंतु ना करे, क्योंकि पीर यानी गुरु जो भी हुक्म देता है उसमें मुरीद की भलाई छुपी होती है। बारह। शरीयत यानी मज़हब के कायदे कानून का पालन करना। शरीयत पर कायम रहने के बाद अगला पड़ाव तरीकत है। तरीकत यानी नेक अमल अपनाना और उसके ज़रिए दिल की पाकीज़गी हासिल करते हुए रूहानी राह पर चलना। उसके बाद मार्फत यानी अंतर में अपने आप की पहचान होती है। इससे ऊपर हकीकत है। हकीकत यानी खुदा से विसाल हासिल करना। हकीकत में पहुंच चुके साधक की हर मुराद पूरी हो जाती है। तेरह। मार्फत चुप्पी को जन्म देती है। जो अंदरूनी रूहानी राज जान लेता है उसके होंठ सिल जाते हैं। चौदह। आरिफ का अल्लाह पर इतना पक्का भरोसा होता है कि वह सदा सब्र शुक्र की हालत में रहता है। पंद्रह। मोहब्बत वाले दिल की यह पहचान है कि हर वक्त फर्मा बरदार यानी आज्ञाकारी बना रहे और खुदा का खौफ दिल में रखे कि उसका बर्ताव कहीं खुदा की रहमत से उसे महरूम ना कर दे। सोलह। तमाम मोहब्बतों से बढ़कर अल्लाह की मोहब्बत खास है। सत्रह। आरिफ यानी ज्ञानी उसे कहते हैं जिस पर रोज़ाना सुबह व शाम अल्लाह ताला के नूर की बारिश होती है। वह खुदा की मोहब्बत में ऐसे मस्त रहता है कि हर वक्त सोते जागते जिक्र खुदा से कभी भी दूर नहीं होता। अठारह। अल्लाह ने जो फ़र्ज़ हम पर कायम किए हैं, अगर हम उनमें काहिली यानी सुस्ती बरतते हैं तो हमारी मोहब्बत का दावा झूठा है। उन्नीस। इश्क सादिक यानी सच्चा प्रेम तो वह है कि इंसान पर दोस्त की तरफ से भले ही मुसीबतों के पहाड़ टूट पड़े, मगर वह अपनी ज़बान से आह भी ना करे और इन तमाम मुसीबतों को खुशी से बर्दाश्त करे। बीस। ए लोगों, मौत के आने से पहले अपनी आखिरत के सफ़र के लिए तैयारी कर लो और मौत के लिए हमेशा तैयार रहो, क्योंकि मोहब्बत करने वाला तो अपने महबूब से मिलने के लिए बेचैन रहता है। इक्कीस।
अल्लाह जिसे अपने इश्क की सौगात बख्शता है उसके अंदर फ़कीरी और मस्ती पैदा कर देता है ताकि वह दुनिया का दिलदार न बन जाए। बाईस। खुदा को वही पहचान सकता है जो गफलत से दूर रहे और खुद को कुछ ना समझे। तेईस। जो जिस चीज़ के लायक होगा खुदा बगैर मांगे उसको देता है, क्योंकि जब इश्क सादिक हो तो फिर किसी चीज़ को पाने की आरज़ू नहीं रहती। रूहानियत की मंजिल की यह सबसे बड़ी परख है कि अपनी आरज़ुओं को खुदा की मर्ज़ी का पाबंद कर लो। चौबीस। जो लोग अपनी मर्ज़ी खुदा के सुपुर्द कर चुके हैं उन्हें जन्नत और उसकी चीज़ों की कोई ज़रूरत नहीं। उनकी हकीकी यानी सच्ची ज़रूरत व आरज़ू तो सिर्फ यही है कि खुदा उनसे खुश हो। वे लोग ही आरिफ कहलाते हैं। पच्चीस। नेक लोगों की सोहबत नेक काम से अच्छी है और बुरों की सोहबत बुरे काम से बुरी है। अल सोहबत तासुर यानी सोहबत का असर होता है, इसलिए जो जिस सोहबत को इख्तियार करेगा वह वैसा ही फल पाएगा। छब्बीस। गुनाह करने से इतना नुकसान नहीं होता जितना अपने किसी भाई को जलील यानी बेइज्जत करने से होता है। सत्ताईस। तमाम इबादतों से ज़्यादा मकबूल यानी मंजूर इबादत यह है कि बेकसों यानी दुखी, लाचार और मज़लूमों यानी जिन पर जुल्म हुआ हो उनकी मदद करना। अट्ठाईस। भूखों को खाना खिलाना, प्यासों को पानी पिलाना, गरीब की ख्वाहिश पूरी करना, दुखियों की मदद करना दरवेशी इसी का नाम है। जो आए उसे महरूम यानी खाली ना जाना पड़े। उनतीस। जो औलाद माँ बाप की कदम बोसी यानी सेवा करते हैं उनके गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं। हज़रत बायज़ीद बिस्तामी फरमाते हैं कि उन्होंने जो कुल मर्तबे पाए अपने माँ बाप की खिदमत करने से पाए। खुदा का हुक्म है कि माँ बाप की ऐसी खिदमत करो जैसा उनका हक है। तीस। जो इंसान किसी भूखे को खाना खिलाता है खुदा क़यामत के दिन उसके और दोज़ख यानी नरक के बीच सात पर्दे तान देता है। यानी जो खुदा के रास्ते में नेकी करते हैं उसका बेहतरीन नतीजा खुदा ही देता है। इकतीस।
हर काम नेक नियत और विश्वास से करना चाहिए। बत्तीस। तौबा की तीन किस्में हैं। पहली शर्मिंदगी, दूसरी गुनाहों से बचना, तीसरी खुद को जुल्म से रोकना और दुश्मनी से दूर रहना। तैंतीस। वहदत की हालत में आशिक, माशूक और इश्क एक हो जाते हैं। चौंतीस। दोस्ती उसी का नाम है कि उसका जिक्र दिल से करें, क्योंकि दिल याद के लिए बनाया गया है। पैंतीस। जब तक मुर्शिद से तालीम नहीं मिलती, तब तक मंजिल पर नहीं पहुंच सकते।